हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? Welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी ग्यारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूं और साथ ही साथ आपकी ऊर्जा के लिए जोरदार तालियां बजाना चाहूंगी। सच में आप बड़े ही ऊर्जावान हैं मेरे बच्चों। इसी तरह से अपनी ऊर्जा को सकारात्मकता प्रदान करते हुए हमेशा कर्म पथ की ओर आगे बढ़ना और अपनी मंजिल तक अवश्य पहुंचना। मेरी शुभकामनाएं हमेशा आप सबके साथ हैं। लेकर आई हूं आप सभी के लिए आपकी पाठ्य पुस्तक दिगंत भाग एक के पाठ छठवां जो है झनकार के प्रश्नोत्तर। लिखा है मैथिलीशरण गुप्त जी ने। तो एक बार पुनः जो बच्चे पहली बार वीडियो देख रहे हैं, मैं Lali Verma Magnet Brains Hindi medium में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। चलिए चलते हैं हम पाठ्य पुस्तक के पहले प्रश्न की ओर। आशा करती हूं आपने पहला वीडियो देख लिया है और जिन बच्चों ने पहला वीडियो नहीं देखा है वो देखो, ताकि आपको पता चले कि राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त जी द्वारा रचित झनकार कविता किस पर आधारित है, ये आपको पता होना चाहिए। हाँ हाँ मैं बताऊंगी, इस वीडियो में भी मैं बताऊंगी, लेकिन पहले आप फर्स्ट वीडियो जरूर देखो ताकि सब कुछ बहुत अच्छे से समझ में आए, किस पर आधारित है, क्या कहा है, क्या संदेश छिपा है। पहला प्रश्न है, कवि ने कवि ने शरीर की सकल शिराओं को किस तंत्री के तार के रूप में देखना चाहा है? पहले तो आपको प्रश्न का अर्थ पता होना चाहिए। कवि ने शरीर की, जो भी हमारा शरीर है, सकल मतलब सभी, सारी और सभी शिराओं को किस तंत्री के तार के रूप में देखना चाहा है, किस तंत्री के तार के रूप में देखना चाहा है और क्यों? तंत्री मतलब वाद्य यंत्र, जिस तरह से वीणा में तार होते हैं, सितार में तार होते हैं, गिटार में तार होते हैं, जब उन तारों को छेड़ा जाता है तभी उनमें झनकार आती है, तभी उनमें सुर आता है। तो जीवन की सभी शिराओं को किस तंत्री के तार के समान माना है? अब शिराएं क्या है? शिराएं यही हैं बेटा, ये जो देखते हैं ना, नब्ज देखते हैं, ये हमारी नाड़ी भी कहते हैं इसको, ये सब शिराएं हैं, ये सभी नसें हैं, वेन्स हैं, जो हमारे जीवन में रक्त का संचार करती हैं, रक्त संचार करने में हमारी सहायता करती हैं, जिस जिनकी सहायता से हमारा शरीर या हमारा जीवन चलता है। और इन सब पर नियंत्रण किसका है?
वीणा वादनी मां सरस्वती के हाथों में वीणा रहती है। जब मां सरस्वती उसको बजाती हैं तभी आवाज आती है। ठीक हमारा शरीर भी एक तंत्री के समान है, एक वाद्य यंत्र के समान है, और इसके तारों को कौन छेड़ता है? परम पिता परमेश्वर, जिसने हमारा निर्माण किया है। ठीक है, तो कवि ने शरीर की सकल शिराओं को किस तंत्री के तार के रूप में देखना चाहा है, किस रूप में देखना चाहा है? मैथिलीशरण गुप्त जैसे राष्ट्रभक्त कवि ने अपने शरीर की सकल शिराओं को मातृभूमि की सर्वोत्मुखी विकास रूपी तंत्री के तार के रूप में देखा है कि जब हमारा शरीर, हमारे कर्म मातृभूमि के काम आना चाहिए, इस संसार के हित में होना चाहिए, हमारे द्वारा किया गया जो भी कार्य हो वो सर्वहित में हो, जिसमें सबका कल्याण छुपा हो, वही होना चाहिए। कवि संपूर्ण संचित ऊर्जा क्षमता को मातृभूमि के कायाकल्प प्रक्रिया में लगा देना चाहता है। परमात्मा से प्रार्थना करते हुए कवि कहते हैं कि तू जितनी तेज चाहे हमारे जीवन रूपी तारों को छेड़, लेकिन हम चाहते हैं कि हमारे द्वारा जो भी कार्य संपन्न हो मातृभूमि के लिए ही हो। हे मातृभूमि तेरी जय हो, तेरे विशाल नभ में सुख सूर्य का उदय हो, पीछे ना पैर डालूं चाहे महाप्रलय हो। कविता पढ़ी थी हमने, बहुत छोटे थे तब, कि कवि वहां मातृभूमि के प्रति अपना सर्वस्व न्यौछावर करने को तत्पर है। ठीक यहां भी कवि ने वही प्रार्थना की है। अगला है, कवि को आघातों की चिंता क्यों नहीं है? आघात, चोट, दुख, दर्द, कोई भी चोट, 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 दुख, दर्द, क्यों चिंता नहीं है भाई? सभी लोग हैं जिनको चोट लगने पर दर्द होता है, दुख होता है, लेकिन कवि को आघातों की चिंता ही नहीं है। आखिर क्यों? देखो, कवि राष्ट्र प्रेम की भावना लोकचित्त में जागृत करना चाहता है। स्वाधीनता की व्याकुलता में वह स्वाधीनता आंदोलन को संपूर्ण राष्ट्र में अंतर्व्याप्त करना चाहता है। गुलामी से बढ़कर कोई दूसरी पीड़ा नहीं है। हमने जाना है, अभी इससे पहले हमने कविता पढ़ी ना बेटा, कि किस तरह से भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने भारत दुर्दशा में भारत की दुर्दशा का वर्णन किया है जो गुलामी का था। कोई भी, चाहे वो पक्षी हो, कोई भी जीव जंतु हो, सबको स्वतंत्रता से जीना ही प्यारा लगता है।
गुलामी से बढ़कर कोई दूसरा दर्द नहीं है, कोई दूसरी पीड़ा नहीं है। स्वाधीनता की उत्कट आकांक्षा, तीव्र आकांक्षा कुछ विलक्षण ही होती है। जब स्वतंत्रता की चाह हो, कहते ना, मान लो, ठान लो तो जीत है और मान लो तो हार। और जब हमने ठान लिया है कि चोट कितनी भी गहरी क्यों ना हो, हम विचलित नहीं होंगे, हम कर्म पथ पर अड़े रहेंगे, अडिग रहेंगे। स्वाधीनता की उत्कट आकांक्षा कुछ विलक्षण ही होती है। स्वाधीनता की आकांक्षा ने कवि को आघातों की चिंता से विमुक्त कर दिया। जो भी आघात हैं, चोट है, उन सबसे विमुक्त कर दिया। कवि ने समूचे देश में किस गुंजार के गमक उठने की बात कही है? कवि ने क्या कहा है कि ऐसी कौन सी गमक है, क्या है जिसके माध्यम से वो गुंजार उठेगी जो गुंजार सभी को सुकून देगी, सबको शांति देगी, सबके हृदय को शीतलता प्रदान करेगी। क्या है वो, कौन सी? तो देखिए, आधुनिक भारत के प्रथम राष्ट्रकवि, प्रथम राष्ट्रकवि जरूर याद रखिएगा, मैथिलीशरण गुप्त जी को राष्ट्रकवि की उपाधि से सबसे पहले विभूषित किया गया था। ठीक है, इसलिए प्रथम राष्ट्रकवि के रूप में मैथिलीशरण गुप्त जी का नाम सर्वोपरि है। आधुनिक भारत के प्रथम राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त में गुलामी की जंजीर में जकड़ी भारत माता को स्वाधीन करने की गहरी व्याकुलता है। आपको पता ही है कि लगभग 200 200 वर्षों तक 200 वर्षों तक हमारी मां भारती गुलामी की जंजीरों में बंधी रही थी, जकड़ी रही थी। हर एक व्यक्ति पीड़ा से कराह रहा था। इतना दुख, इतना दर्द, इतनी वेदना, इतनी तकलीफ, इतनी प्रताड़नाएं झेली कि सोचकर, पढ़कर या देखकर रूह कांप जाती है। तो कवि ने उस गुलामी की जंजीर में जकड़ी भारत माता को स्वाधीन करने की गहरी व्याकुलता जताई है कि बस अब अब हम भारत माता को या मां भारती को गुलामी की जंजीरों से आजाद करा के ही दम लेंगे, आजाद करा के ही सांस लेंगे। उत्कट इच्छा है।
कवि गुलाम भारत में आजादी प्राप्ति हेतु शौर्य, पौरुष तथा पराक्रम का संचार करना चाहता है, जिसके बल पर संपूर्ण भारत में स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए संघर्ष का स्वर गुंजारित हो सके। और जब संपूर्ण देश में नई भावना, नई कामना, जन जागृति उत्पन्न करनी होती है, उसके लिए कवि प्रथम राष्ट्र कवि मैथिलीशरण गुप्त जी ने अपनी कलम की सहायता से जन जन में चेतना जागृत की, जन जन में राष्ट्र और देशभक्ति की चेतना जागृत करते हुए उनमें स्वतंत्रता की चिंगारी को उत्पन्न किया और ये महसूस कराया कि ये गुलामी का जीवन भी कोई जीवन है। अरे गुलामी का जीवन तो एक पशु भी नहीं जीना चाहता, हम तो इंसान हैं, हम तो उस देश के निवासी हैं जहां राम, हरिश्चंद्र, कृष्ण, बुद्ध, महावीर जैसे महान प्रतापी शौर्यवान राजाओं ने जन्म लिया, महान आत्माओं ने जन्म लिया। हमारा देश वही देश है जो सोने की चिड़िया कहलाता था, जो विश्वगुरु कहलाता था, आज गुलाम है। तो अब हमें फिर से गुमी हुई आजादी की हमें कीमत पहचाननी होगी, जानना होगा और ये ठानना होगा कि बस अब नहीं, अब नहीं, अब हम भारत को स्वतंत्र करा के ही रहेंगे। कभी गुलाम भारत में आजादी प्राप्त हेतु शौर्य, पौरुष तथा पराक्रम का संचार करना चाहता है, जिसके बल पर संपूर्ण भारत में स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए संघर्ष का स्वर गुंजारित हो सके। कवि स्वाधीनता आंदोलन में देशवासियों की सक्रिय सहभागिता चाहता है। वह स्वतंत्रता प्राप्ति के गुंजार का गमक संपूर्ण देश में गुंजारित करना चाहता है। कर प्रहार, हाँ कर प्रहार तू, भार नहीं, ये तो है प्यार। यहाँ किससे प्रहार करने के लिए कहा गया है? यहाँ भार को प्यार कहा गया है, इसका क्या अर्थ है? कर प्रहार, हाँ कर प्रहार किससे कहा है? परमात्मा से। किसने कहा है? कवि ने। और भार को प्यार कहा है, ये कैसे? देखो, प्रस्तुत व्याख्या पंक्तियां हमारी पाठ्यपुस्तक दिगंत भाग एक में संकलित राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त रचित झंकार शीर्षक से ली गई हैं। सांगीतिक वातावरण में जब संगत करते कलाकार विभिन्न प्रकार के रागों, स्वरों, लयों का अपनी कलाकारिता का इस भाव से प्रदर्शन करें कि सामने वाला कलाकार निरुत्तर हो जाए, किंतु समर्थ कलाकार उसकी तोड़ प्रस्तुत करता चलता है, जिससे स्वस्थ प्रतियोगी वातावरण बनता है, तब परम आनंद की अनुभूति होती है। तो यहाँ पर कर प्रहार, हाँ कर प्रहार, यहाँ पर परमात्मा से प्रहार करने की बात की गई है कि रचयिता तू है, सृजन करता तू है, रचना तूने की है, अब तू हम पर प्रहार कर, तेरा प्रहार हमारे लिए प्यार होगा, क्योंकि जितनी चोट पड़ती है उतना ही मजबूती आती है। यहाँ प्रहार का यही अर्थ है, यहाँ एक कलाकार कलावत अपने समकक्ष कलाकार को ताल राग के माध्यम से प्रहार करने और स्वयं को उसका प्रतिकार करने के लिए प्रस्तुत होने की बात करता है। विपरीत और विरोधी के बीच ही विकास है। इस सूत्र को पकड़े हुए कवि इस प्रहार को प्यार की संज्ञा देता है। देखो, विपरीत और विरोधी के बीच ही विकास है। बहुत बढ़िया विचार है बेटा। विपरीत और विरोधी के बीच ही विकास है। जब तक हमारे सामने विरोधी नहीं होंगे हम विकास ही नहीं कर पाएंगे। ये एक सूत्र है, ये रूल है, ये नियम है कि जब तक हमारे कॉम्पिटिटर हमारे सामने नहीं होंगे, जब तक प्रतिरोधी हमारे सामने नहीं होंगे, हमें लगेगा हम सही हैं, हम पूर्ण हैं। लेकिन जब कोई विरोधी हमारे सामने आता है तब हम और कुछ सीखते हैं और कुछ गुणों को अपने अंदर समाहित करते हैं और, और विकास होता है। इस सूत्र को पकड़े हुए कवि इस प्रहार को प्यार की संज्ञा देता है। जब तक चुनौती नहीं हो निखार नहीं आता। क्या बात है सच में बेटा, ये मैं भी अनुभव करती हूं कि कभी-कभी जीवन में कुछ ऐसी चुनौतियां आ जाती हैं, ऐसी समस्याएं ऐसी आ जाती हैं जो हमें समस्या लगती हैं, लेकिन होती वो चुनौती है। वो चुनौती ही हमें निखारती हैं। तो नई-नई चुनौतियों से घबराओ मत, उनका सामना करो, निखरोगे तभी। जब तक धधकती आग नहीं पड़ेगी तब तक सोने में कांति नहीं आएगी। कवि चुनौतियों, जवाबदेहियों, दायित्वों को भार स्वरूप नहीं, प्यार स्वरूप स्वीकारता है। जो चुनौतियां हैं, जिम्मेदारियां हैं, उत्तरदायित्व हैं, उनको भार नहीं, उनको प्यार समझना होगा, क्योंकि वे ही हमें निखारती हैं, हमें विकास की ओर ले जाती हैं। समझ में आया? इस बात को याद रखना। अब हम चलते हैं आगे।
निम्नलिखित पंक्तियों की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। पहला है, मेरे तार तार से तेरी तान तान का हो विस्तार, अपनी अंगुली के धक्के से खोल अखिल श्रुतियों का द्वार। क्या कहा है कवि ने? बेटा इन पंक्तियों के माध्यम से कवि ने कहा है, मेरे तार तार से तेरी तान तान का हो विस्तार, अपनी अंगुली के धक्के से खोल अखिल श्रुतियों का द्वार। प्रस्तुत सारगर्भित पंक्तियां हमारी पाठ्यपुस्तक दिगंत भाग एक में संकलित राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त रचित झंकार शीर्षक कविता से ली गई हैं। वीणा से राग स्वर तभी निस्सृत होता है तब उसके ऊपर तार अपनी जीवन आहुति देते हैं, अपने को तनवाने तन्ने के लिए प्रस्तुत होते हैं। जब तक तारों को खींचा नहीं जाता, खींच कर उनको कसा जाता है, मतलब तार अपना जीवन न्यौछावर कर रहे हैं। जीवन न्यौछावर करने के बाद ही तारों से झंकृत स्वर सुनाई देता है जो कर्णप्रिय लगता है। स्वर संधान के पूर्व तारों को साधित किया जाता है, उनको साधा जाता है। कवि स्वर संधान की पूर्व पीठिका बनने को प्रस्तुत है, अपना शरीर शिराओं को तार बनाने के लिए सज्ज हैं और कहते हैं कि स्वर लहरी दूर दूर तक गूंजे। तू इतना तेज प्रहार कर परमात्मा, मैं किसी भी तरह से हार नहीं मानूँगा। प्रवीण उंगलियों का तारों पर आघात इतना पुरजोर हो कि अखिल सृष्टि में यह कल निनाद सुना जा सके। कवि ठोस आधार पर मृसण कलाकृति का आकांक्षी है। कवि शारीरिक भूख के ऊपर उठकर मानसिक हार्दिक क्षुधा की तृप्ति हेतु आवाहन करता है। शारीरिक भूख मिट जाएगी, लेकिन जो आत्मा की भूख है वो तेरे ही द्वारा मिटी जा सकती है। स्पष्ट है कि गुप्त जी का झुकाव छायावादी विचारधारा की ओर हो चुका है। तार तार और तान तान में वीप्सा अलंकार तथा अपनी अंगुली में आवरण की आवृत्ति से जब वर्णों की आवृत्ति होती है तो अनुप्रास है। ठीक है, चलो अगला है ताल ताल पर भाल झुकाकर। क्या लिखा है बेटा प्रश्न में? ताल ताल पर भाल झुकाकर मां कहत हो सब बारंबार, लंगमद जाए और क्रम क्रम से सब में समा जाए संसार। क्या कहा है बताइए, इन पंक्तियों का क्या अर्थ हो सकता है? कवि मैथिलीशरण गुप्त जी ने यहाँ यही कहा है। तो हम सबसे पहले जब लिखते हैं ना सप्रसंग व्याख्या, तो हमें लिखना होता है कि प्रस्तुत पंक्तियां कहाँ से ली गई हैं, ठीक है, और इनके रचनाकार कौन हैं, पाठ्यपुस्तक कौन सी है, ये सारी बातें हमें सप्रसंग व्याख्या में शामिल करनी होती हैं। अब यदि ये पंक्ति आ जाएगी तो आप क्या लिखेंगे?
प्रस्तुत पंक्तियां या प्रस्तुत सारगर्भित पंक्तियां हमारी पाठ्यपुस्तक दिगंत भाग एक में संकलित मैथिलीशरण गुप्त रचित झंकार शीर्षक कविता से ली गई हैं या झंकार कविता से उद्धृत हैं। इन पंक्तियों में कवि ने संगीत की चरम स्थिति की प्राप्ति और उसके प्रभाव की चर्चा की है। संगीत वह भाषा है जिसे अनपढ़ भी समझ लेते हैं। बिल्कुल सही कहा है। एक और यहां पर बात मैं आपको बता दूं कि संगीत हर बीमारी की दवा है। संगीत रोते हुओं को हंसाता है। संगीत दुखी मन में सुख और प्रसन्नता की लहर दौड़ाता है। संगीत यदि उदास है तो झंकृत, यदि कहीं से भी संगीत सुनाई दे, जैसे मान लीजिए हम किचन की बात करें या आप पढ़ रहे हैं और कहीं म्यूजिक चल रहा हो तो हम अपने आप अनायास ही हमारे अंग थिरकने लगते हैं, हम उसमें खोने लगते हैं। तो चाहे कोई शिक्षित हो, चाहे कोई अशिक्षित हो, चाहे कोई पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो, बूढ़े हो, जवान हो, कोई भी हो, संगीत की धुन सुनकर सब थिरकने लगते हैं। इसलिए कहा गया है कि संगीत वह भाषा है जिसे अनपढ़ भी समझ लेते हैं। समझ में आया? इनको ऐसा नहीं है कि भाई पढ़े लिखे लोग ही समझेंगे। जब संगीत का समा बंध जाता है, समा बंध जाना समझ रहे हो बेटा? संगीत का जब समा बंध जाता है मतलब पूरी तरह से, जैसे मान लीजिए कोई गीत चल रहा है, कोई राग, कोई सुर, कोई कविता, कोई ऐसा गीत जिसमें सब डूब गए, सब झूम रहे हैं। जैसे मान लीजिए यदि हम बात करें कि यहां पर आ जाए सा रे गा मा पा धा नी सा, सा नी धा पा मा गा रे सा। अब ये जो है संगीत का समा इस तरह से बंध जाता है कि सबके सब झूमने लगते हैं, चाहे कोई भी हो, बच्चे हों, युवा हों, बूढ़े हों, वृद्ध हों, सब लोग उसमें झूम जाते हैं, रम जाते हैं। ऐसा है संगीत। तो जब संगीत का समा बंध जाता है तो हर ताल पर, हर थाप पर, प्रत्येक आरोह अवरोह के साथ श्रोता अपने निजित्व को त्याग कर संगीत के सम्मोहन में बंध कर सिर झुकाते रहते हैं। क्या आपको पता है आरोह किसे कहते हैं, अवरोह किसे कहते हैं? हम्म देखो, आरोह का अर्थ होता है बढ़ते क्रम में, ठीक है, बढ़ते क्रम में। जैसे यहां मैं लिखूं स रे ग मा पा धा नी।
फिर से आ जाएंगे सा पर, तो ये आरोह आ जाएगा। यदि हम बात करें अवरोह की, तो अवरोह होता है घटते हुए क्रम में, घटते हुए क्रम। अब ये कितने हैं स्वर? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात। तो अब अवरोह क्या होगा? सा, नी, धा, पा, मा, गा, रे, सा। ठीक है, इस तरह से फिर से शुरुआत हो जाती है, फिर से समापन हो जाता है। तो जब सा रे गा मा पा धा नी सा आरोह, सा नी धा पा मा गा रे सा अवरोह, तो जब आरोह और अवरोह के साथ श्रोता, श्रोता किसे कहते हैं? सुनने वाले, अपने निजित्व को त्याग कर संगीत के सम्मोहन में बंध जाते हैं ना, अनायास ही उनका जो सिर है वो झुक जाता है। संगीत जादू है, संगीत ऐसा बंधन है कि कोई भी इससे बच नहीं सकता और ना ही बचना चाहता। मुझे अभी भी याद है जब हम पढ़ते थे, स्कूल की बात बता रही हूँ, तो हमारे संगीत सर ने एक सरगम गीत सुनाया था। ऐसा था, सागा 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 मा गा रे सा नी रे नी रे नी रे गा रे सा नी सा गा सा गा सा रे गा मा पा मा गा रे सा गा रे सा नी सा सा सा। इसको सरगम गीत नाम दिया था। सा गा सा सा रे सा नी सा रे रे गा रे सा रे गा गा मा गा रे सा नी रे सा गा गा मा गा रे गा मा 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 गा गा मा गा रे सा रे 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 पा पा धा प म ग मा मा प म ग रे गा गा मा ग रे सा नी रे सा सा नी धा पा। देखो आ रहा है ना, सा नी धा पा म म ग म म पा ध नी सा नी धा पा म म ग म ग म रे मा गा रे सा गा रे सा नी सा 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 मा गा रे सा मा गा रे सा मा गा रे सा गा रे सा नी सा सा सा। ठीक है, इस तरह से ये सरगम गीत था। इसको कैसे बताया उन्होंने? आओ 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 गुन गुन गाओ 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 छम छम नाचो नाचो छम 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 गुन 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 गाओ रे। इस तरह से बड़ा मजा आता था। संगीत सच में बेटा, जब हम संगीत में हो जाते हैं और संगीत में पूरी तरह खो जाते हैं तो सब कुछ भूल जाते हैं। दुख, दर्द, मतलब रोना धोना, सारी चीजें हमसे दूर चली जाती हैं और हमारे जीवन में शामिल हो जाता है रस, आनंद, बहुत ही सुंदर सी अनुभूति। यही बताया है उन्होंने कि जब पूरी तरह से हम संगीत में खो जाते हैं तो हम उसमें सिर झुकाते हैं।
आनंद के सागर में डूब जाते हैं, उन्हें मधुमती भूमिका प्राप्त होती है। परिपक्व संगीत ब्रह्मानंद सहोदर आनंद की प्राप्ति करता है। अब यहाँ पर उन्होंने बताया है, संगीत गायन वादन के क्रम में वह चरम क्षण भी आता है जिसे सम कहा जाता है। सम, ना बहुत ऊँचा ना बहुत निम्न। हाँ, एक और मैं बता दूँ बेटा, जैसे ये सात स्वर हैं, सात स्वरों के मेल को कहते हैं सप्तक। क्या कहते हैं? सात स्वरों के मेल को सप्तक कहते हैं। ठीक है, सप्तक कहते हैं। और सप्तक होते हैं तीन प्रकार के। सात स्वर याद हो गए, सारे गामा पाधा नी। सात स्वरों को कहते हैं सप्तक। और संगीत में तीन सप्तक होते हैं, मंद सप्तक, मध्य सप्तक, तार सप्तक। तार मतलब हाई पिच, एकदम हाई पिच। मंद मतलब सारे गामा पाधा नी सा। मध्य सारे गामा पाधा नी सा। तार सारे गामा पाधा, बिल्कुल बिल्कुल हाई पिच जिसको कहते हैं। तो आनंद के संगीत गायन वादन के क्रम में वह चरम क्षण भी आता है जिसे सम कहा जाता है, जहाँ एक अलौकिक अलौकिक शांतिमय संसार का सृजन हो जाता है। सम पूरी तरह से जो है सब के सब खो जाते हैं, खुद को भूल जाते हैं और संगीत में पूरी तरह से शामिल हो जाते हैं, उसे सम कहा जाता है। ठीक, अब इसी तरह से क्या मुझे बताएँगे कमेंट सेक्शन में स्वर कितने होते हैं? हम्म, सात। सप्तक कितने होते हैं? तीन। वेरी गुड। कवि अभीष्ट है कि हम कला को इस ऊंचाई तक ले जाएँ, आलोचना का अवकाश ना रहे, बल्कि हमारी कला विश्व समुदाय को मोहित, आकर्षित करने, उन्हें मधुमती भूमिका में पहुँचाने, ब्रह्मानंद का क्षणिक ही सही साक्षात कराने में सफल हो। कवि भारत के सांस्कृतिक उत्थान का आकांक्षी है, लालित्य वर्धन का आकांक्षी है। प्रस्तुत पंक्तियों में वीप्स और अनुप्रास अलंकार का वर्णन हुआ है। आपको पता है कि अलंकार काव्यों की सुंदरता बढ़ाते हैं। जिस तरह से आभूषण पहनने वाले की शोभा में वृद्धि करते हैं, उसी तरह से अनुप्रास काव्यों की शोभा बढ़ाते हैं। काव्य में ताल, लय, सुर, ठीक है, ये सब किसकी सहायता से आता है? अलंकारों की सहायता से।
अब है कविता का केंद्रीय भाव क्या है, अपने शब्दों में लिखिए। केंद्रीय भाव समझ रहे हो कि ये जो कविता हमने पढ़ी झनकार क्या है, किस पर आधारित है, किसके इर्द गिर्द कविता घूमती है या इसका मूल आधार क्या है, केंद्र क्या है, किस पर आधारित है। देखो, आधुनिक काल के द्वितीय उत्थान द्विवेदी युग के प्रमुख कवि हैं मैथिली शरण गुप्त। अब आधुनिक काल के जन्मदाता किसको कहा जाता है? भारतेंदु हरिश्चंद्र को। ठीक है, तो अब उसके बाद द्विवेदी युग के जो शुरुआत हुई उसके प्रमुख कवि माने जाते हैं मैथिली शरण गुप्त। ठीक है, वे आधुनिक भारत के प्रथम राष्ट्रकवि तथा नए भारत में हिंदी जनता के प्रतिनिधि कवि के रूप में सम्मानित हैं। यदि आपसे कोई पूछे कि आधुनिक भारत के प्रतिनिधि कवि किसे कहा जाता है, याद रखना बेटा, ये आधुनिक भारत के प्रतिनिधि कवि किसे कहा जाता है, किसे कहा जाता है? मैथिली शरण गुप्त जी को। ठीक है, समझ में आ गया? मैथिली शरण गुप्त जी को प्रतिनिधि कवि भी कहा जाता है और प्रथम राष्ट्र कवि भी कहा जाता है। सबसे पहले कवियों में सबसे पहले राष्ट्रीय उपाधि मिली थी मैथिली शरण गुप्त जी को। प्रस्तुत कविता में कवि ने कहा है कि स्वतंत्रता का स्वर इतना ऊंचा हो कि संपूर्ण राष्ट्र एकीभूत होकर देश की आजादी का स्वर गुंजारित करे। आजादी का जो स्वर है वो इतना ऊंचा हो कि सब तरफ सभी ओर आजादी की लहर दौड़ जाए, सभी के कानों में इसकी झनकार गूंज जाए, ताकि सभी आजादी प्राप्त करने के लिए क्या हो जाएं, उतावले हो जाएं, उनके मन में जोश और बदलाव की भावना जागृत हो। ठीक है, तो उन्होंने क्या कहा है कि आजादी का स्वर या स्वतंत्रता का स्वर इतना ऊंचा हो कि संपूर्ण राष्ट्र एकीभूत होकर, एक होकर, एक स्वर में, जैसे जब भी हम नारे लगाते हैं भारत माता की, सब एक साथ बोलते हैं ना जय भारत माता की जय, एक साथ नारे लगाते हैं, तो वो जो गूंज है वो देश प्रेम की भावना को जगाती है। तो बस स्वतंत्रता का स्वर इतना ऊंचा हो कि संपूर्ण राष्ट्र एकीभूत हो जाए, एक एक स्वर हो सबका, देश की आजादी का स्वर गुंजारित करे, प्रकृति आनंदमय हो जाए, मनुष्य का भाग इठलाए।
मुक्ति कामना की गमक देश और काल की सीमा का उल्लंघन कर जन जन के मानस पटल पर गुंजारित हो जाए। मुक्ति कामना की तान से स्वतंत्रता की ऐसी उत्कट कामना भारतवासियों में पैदा हो कि वे सदियों से गुलामी की दासता में छटपटा रही भारत माता बंधन से मुक्त हो जाए, जो सदियों से गुलामी की जंजीरों में बंधी है और जो बंधा होता है वो कैसे छटपटाता है। मातृभूमि को अब हमें करना है आजाद, करना है उनको स्वतंत्र, ताकि वे भी मुक्त आकाश में स्वतंत्रता महसूस कर सकें। ठीक है, हम्म, आया समझ में? इसी तरह से उन्होंने इसकी रचना की है। संपूर्ण हिंदी वासी अपनी अस्मिता, अस्मिता का अर्थ क्या होता है? अस्मिता का अर्थ होता है पहचान। ठीक है, संपूर्ण हिंदी वासी, हिंदी वासी का अर्थ है हिंदुस्तानी, अपनी अस्मिता की खोज की व्याकुलता, राष्ट्र प्रेम का या राष्ट्र मुक्ति के संग्राम में समाहित होकर गुलामी की बेड़ियों से आजाद हो जाएं। झंकार कविता में स्वाधीनता आंदोलन की अंतर्व्याप्त राष्ट्र के कोने कोने में हो चुकी है कि अब वो गूंज, वो आजादी की लहर चारों तरफ दौड़ चुकी है, फैल चुकी है, जहां भारत का हर एक व्यक्ति, भारत में रहने वाला, चाहे कोई छोटा हो, युवा हो, वृद्ध हो, कोई भी हो, हर एक व्यक्ति के मन में आजादी की लहर दौड़ गई है और आजादी की चिंगारी ने जन्म ले लिया है। ठीक है, तो अब क्या कह रहे हैं, आंदोलन पूरे देश में व्याप्त हो चुका है, कोने कोने में छा चुका है और स्वाधीनता तथा मुक्ति की प्यास एवं संपूर्ण राष्ट्र को आंदोलित होने की, हिंदोलित होने की सच्चाई सहज ही दृष्टिगोचर होती है। कविता में संपूर्ण राष्ट्र की एकीभूत मुक्ति कामना उत्कट और अपूर्व अभिव्यक्त हुई है। ठीक है, राष्ट्र के प्रति प्राणों से बढ़कर राष्ट्र प्रेम तथा कृतज्ञता की आत्मा अनुभूति इस गीति गमक रचना में स्वरचित होती है। कवि की राष्ट्रीयता, देश प्रेम, यथार्थ बोध, यथार्थ का अर्थ क्या होता है? वास्तविकता, रियलिटी, आजादी की कामना का उद्देश्य एवं चेतना कविता का मूल स्वर है। ठीक है, अब हम चलते हैं कविता में सुरों की चर्चा करें, इनके सजीव साकार होने का अर्थ क्या है? अब देखिए, कविता में सुरों की चर्चा करें। अब क्या है सुर? सुर क्या होते हैं बताइए? सुर क्या है? जो सुर, सुर, स्वर नहीं पूछ रहा है, स्वर और व्यंजन नहीं पूछ रहे हैं बच्चे, यहां पर पूछ रहे हैं सुरों। तो कविता में सुरों की चर्चा करें, इनके सजीव साकार होने का अर्थ क्या है? कविता में जिस, जिस सुर, ताल, लय के साथ इस कविता की रचना की गई है, जिसमें ओज, उत्साह और आजादी की उत्कट भावना उपस्थित होती है, उसकी हमें चर्चा करनी है। भारत राष्ट्र के गौरव गायक मैथिलीशरण गुप्त, भारत राष्ट्र के गौरव गायक मैथिलीशरण गुप्त की झनकार शीर्षक कविता संगीत की पृष्ठभूमि में रचित है। पूरी तरह से उसका जो आधार है वो संगीतात्मक है, संगीत में पिरोई गई कविता है, तभी तो इसका नाम है झनकार। झनकार पर्वत के इस पार, पर्वत के उस पार, गूंज उठी छन छनना मेरे पायल की झनकार। ये गीत है झनकार, जहां संगीत हो, जहां स्वर हो, जहां ताल हो, जहां लय हो, ठीक है। तो ये जो है इसलिए लिखा है भारत राष्ट्र के गौरव गायक, गायक भी कहा है उनको। मैथिलीशरण गुप्त की झनकार शीर्षक कविता संगीत की पृष्ठभूमि में रचित है, पूरी तरह से संगीतमय है। संगीत के घटक सुर स्वर हैं। अब घटक मतलब जो अंग होते हैं, ये शब्द आ जाता है तो बच्चे बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं। आप इनको अंग भी कह सकते हैं, ठीक है। कभी-कभी ये भी आ जाता है कि अवयव किसे कहते हैं, तो आप बेटा कंफ्यूज नहीं होंगे। घटक, अवयव या अंग एक ही बात है। तो संगीत के जो घटक हैं वे सुर और स्वर हैं। स्वरों का आरोह अवरोह जब पक्के गायक के गले से निःसृत होता है ना, जैसे अभी हम कुछ नहीं जानते हैं संगीत के माध्यम, मतलब संगीत के बारे में कोई जानकारी नहीं रखते हैं, बस हमें इतना पता है सीधा सारे गामा पाधा नहीं सा ये आरोह है, सा नि धा पा मा गा रे सा ये अवरोह है। लेकिन जो संगीत के सच्चे साधक होते हैं, जो संगीत के पुजारी होते हैं, जब उनके मुख से आरोह अवरोह सुना जाता है ना, तो इतना कर्णप्रिय लगता है कि बस सुनते जाओ, खो जाते हैं हम, डूब जाते हैं, पूरी तरह से लीन हो जाते हैं। स्वरों का आरोह अवरोह जब पक्के, तभी लिखा है यहाँ, जब पक्के गायक के गले से निःसृत होता है तो एक जीवंत अवलोक का पूरी तरह से सृजन होता है। ऐसा लगता है कि जो भी गीत गाए जा रहे हैं वो वास्तव में यही आंखों के सामने चित्र चल रहे हो।
आ, लता जी, लता मंगेशकर जी द्वारा गीत गाया हुआ है ऐ मेरे वतन के लोगों। जब आप उसको ध्यान से सुनोगे ऐसा लगता है जैसे वो जो भीषण समय था, या यूं कहें कि जब हमारे जो भारतीय फौज के जो सिपाही हैं या फौजी हैं, जब वो दुश्मन देश से लड़ते हैं और किस तरह से वे बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, दस दस को एक ने मारा, फिर गिर गए होश गवा के। जब देश में थी दीवाली, वो खेल रहे थे होली। किस तरह से इस गीत की रचना की गई और कितने भावनात्मक तरीके से इसको गाया गया सुर साम्राज्ञी लता जी के द्वारा। तो गीत जब सुना जाता है ना तो उसमें पूरी तरह से रोंगटे खड़े हो जाते हैं। यही बताया है यहाँ कि जब कोई पक्के गायक के द्वारा ये गाया जाता है तो सब कुछ सजीव सा लगता है, ऐसा लगता है जैसे हमारे आंखों के सामने घटित हो रहा हो। ऐसा लगता है कि स्वर केवल कान के माध्यम से नहीं सुन रहे, बल्कि आंखों के सामने साकार रूप से उपस्थित भी है। स्वरों की सर्वोत्तम प्रेषणीयता ही सजीव साकार का अर्थ ग्रहण करती है, और जब सुरों में वो तल्लीनता होती है तो ऐसा लगता है जैसे सब कुछ आंखों के सामने घटित हो रहा है। अगला है, इस कविता का स्वाधीनता आंदोलन से कोई सांकेतिक संबंध दिखाई पड़ता है? यदि हाँ तो कैसा? क्या लगता है आपको कि झनकार कविता का स्वाधीनता आंदोलन से कोई रिश्ता है? झनकार कविता का स्वाधीनता या स्वतंत्रता संग्राम से कोई नाता है, कोई रिश्ता है? यदि है तो बताइए कैसा रिश्ता है। देखो, राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त की प्रस्तुत पंक्ति, जो प्रस्तुत कविता है झनकार, उसमें भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष का स्वर निसंदेह गुंजारित है। इसमें उन्होंने यही बताया है कि किस तरह से कविताओं में, जैसे हमने अभी देखा कि जो भी उनके द्वारा ये जो एक एक शब्द जो लिखे गए हैं वो पूरी तरह से कविता में सुरों के माध्यम से बंधे भी हैं, और एक एक शब्द, एक एक शब्द हमें देशभक्ति की प्रेरणा देता है। तो इस कविता में भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष का स्वर निसंदेह, निसंदेह गुंजारित है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि इस कविता में स्वतंत्रता का स्वर नहीं है, क्योंकि है।
इस कविता में कवि की देशभक्ति, स्वतंत्रता प्राप्ति की उत्कृष्ट आकांक्षा तथा भारतीय स्वाधीनता आंदोलन की उत्प्रेरणा का स्वर अनुगुंजित है। दिव्य भूमि की आजादी के लिए व्याकुल कवि का हृदय मुक्ति युक्ति निकालने को तैयार है कि मुक्ति की युक्ति किस तरह से इन बंधनों से छटपटा रही मां भारती को आजाद किया जाए, कैसे सभी भारतवासियों के दुखों को दूर किया जाए, कैसे इस गुलामी की जंजीरों को तोड़कर मुक्ताकाश में ऊंची उड़ान भरी जाए। तो यहां पर उन्होंने यही कहा है कि इस हिंद को स्वाधीनता आंदोलन में कूद पड़ने का आह्वान करते हैं और उसके उत्कृष्ट देशभक्ति रेखांकित एवं विश्लेषित करते हैं। कविता में गुलामी की बेड़ियों को काटकर भारत मां को स्वाधीन बनाने की संवेदना, कल्पना का संस्पर्श का एकांत साक्ष्य पेश होता है पूरी तरह से। कविता में स्वाधीनता आंदोलन की अंतर्व्याप्ति तथा मुक्ति की प्यास निसंदेह निर्णायक स्थान प्राप्त कर चुका है। संपूर्ण राष्ट्र स्वाधीनता के लिए आंदोलित होकर सदियों की गुलामी से मुक्ति पाने के लिए कृत संकल्पित है। इस कविता में संपूर्ण राष्ट्र की एक ही भूत मुक्ति कामना की गीति गमक गुंजारित और झंकृत है। एक एक शब्द, एक एक शब्दों से ये बयां होता है कि ये कविता आजादी को समर्पित है, स्वतंत्रता के लिए समर्पित है। अगला है, वर्णात्मक कविता लिखने के लिए द्विवेदी युग के कवि प्रसिद्ध थे, किंतु इस कविता में छायावादी कवियों जैसी शब्द योजना, भाव अभिव्यक्ति एवं चेतना दिखलाई पड़ती है। कैसे, इस पर विचार करिए। अब देखिए, हमने आपको अभी बताया था बेटा कि छायावाद किसे कहते हैं। छायावाद का अर्थ होता है प्रकृति और मानव मन की अंतर्भावनाओं को एक साथ तालमेल बिठाकर रचना कर रहा छायावाद। तो इसमें यही पूछा है कि इसमें छायावाद जैसी शब्द योजना और भाव अभिव्यक्ति दिखाई देती है कैसे। देखो, आदर्शवाद की प्रधानता के कारण द्विवेदी युग के कवियों ने वर्णन प्रधान इतिवृत्तात्मक शैली को ग्रहण किया। जो भी कविताएं लिखी, जो भी रचना की गई है, वो कैसी लिखी गई है? इतिवृत्तात्मक शैली, मतलब पूरी तरह से वर्णात्मक शैली है। कहने का तात्पर्य कि वर्णन जैसा लगता है, गद्यात्मक लगता है। कोई भी कविता जब हम थोड़ा सा द्विवेदी युग की उठाकर देख लें तो वो आदर्श का युग था।
यह शैली नैतिकता के प्रचार और आदर्शों की प्रतिष्ठा के लिए अत्यंत उपयुक्त थी। जो उनके आदर्श थे, जो उनके सिद्धांत थे, उन पर पूरी तरह से खरी बैठती थी कविता। ठीक है, विभिन्न पौराणिक एवं ऐतिहासिक आख्यानों को काव्यबद्ध करने के लिए इस युग में वर्णनात्मक काव्य को प्रधानता मिली। कौन से युग की बात की जा रही है? द्विवेदी युग की। आप बताइएगा, हो सकता है कभी प्रश्न आ जाए कि द्विवेदी युग में किस तरह की कविताएं लिखी जाती थीं, तो वर्णात्मक काव्य को प्रधानता दी जाती थी, याद रखना। वर्णन प्रधान शैली होने के कारण इस काव्य में नीरसता और शुष्कता आ जाती थी। अनुभूति की गहराई का समावेश हो सका। वर्णात्मक काव्य में कोमल कांत पदावली और रसात्मकता का अभाव है। और यदि हम बात करें छायावाद की, तो यहां तो रस, आनंद सब कुछ है। द्विवेदी युग के कवि का ध्यान प्रकृति के यथातथ्य वर्णन तथा मानव प्रकृति का चित्रण इस समय की कविता का प्रधान विषय बन गई। इस काल के कवियों ने जहां प्रकृति के बड़े संवेदनात्मक एवं चित्रात्मक प्रस्तुत किए हैं चित्र, वहां वर्णन किया है प्रकृति के द्वारा नैतिक उपदेश देने की चेष्टा भी की है। यह प्रयत्न भी किया है कि किस तरह से प्रकृति के उपमानों द्वारा मानवीय मन की भावनाओं को प्रस्तुत किया जाए और संगीतात्मकता के साथ साथ कवि मैथिलीशरण गुप्त जी ने इस कविता को जीवंत भी बनाया है। द्विवेदी युग में खड़ी बोली परिमार्जित और परिष्कृत होकर भाषा में स्वच्छता और सजीवता का समावेश करने में समर्थ हुई। भाषा का अधिक सरस, माधुर्यपूर्ण तथा प्रौढ़ स्वरूप इस युग में परिलक्षित होता है। द्विवेदी युग के काव्य विविध मुखी हैं। काव्य में विविध छंदों को अपनाने की प्रवृत्ति भी दृष्टिगोचर होती है। ठीक है, दृष्टिगोचर मतलब दिखाई देती है। जब भी हम कविताएं पढ़ते हैं तो बिल्कुल साफ-साफ लगता है कि हाँ, यहाँ कई तरह के छंदों का इस्तेमाल हुआ है। ठीक, राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त की प्रस्तुत कविता झंकार में, अब देखिए राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त जी की कविता द्विवेदी युग की अन्य कविताओं से भिन्न कैसे है? क्योंकि इसमें छायावादी कवियों जैसी शब्द योजना है। अब छायावादी शब्द योजना समझ गए आप? भाव अभिव्यक्ति चेतना दिखलाई पड़ती है। गुप्त जी की कविता में न केवल संस्कृत के तत्सम शब्दों की भरमार है, अर्थात इसमें अरबी फारसी के शब्दों का भी बाहुल्य है, अधिकता है, देश शब्दों की भी प्रचुरता है। उन्होंने खड़ी बोली की प्रकृति और संरचना की रक्षा करते हुए उसे काव्य भाषा के रूप में विकसित करने का एक बहुत ही सफल प्रयास किया है। कि ये पूरी तरह से हम ये नहीं कह सकते हैं कि झनकार कविता छायावादी है। हाँ, ये द्विवेदी युग की कविता है, परंतु इसमें छायावाद का समावेश स्टार्ट हो गया था या यहां पर उन्होंने शुरू कर दिया था।
राष्ट्रकवि गुप्त जी ने खड़ी बोली, हिंदी के स्वरूप निर्धारण और विकास के साथ उसे काव्योपयुक्त रूप प्रदान करने वाले अन्यतम कवियों में अग्रणी भूमिका निभाई। यदि हम बात करें राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त जी की, तो हमने कहा था ना, आपको पता है कि चार आधार स्तंभ हैं, पंत प्रसाद वर्मा निराला, सुमित्रा नंदन पंत, पंत प्रसाद जयशंकर प्रसाद वर्मा, महादेवी वर्मा और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो छायावाद का प्रारंभ अभी नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पर गुप्त जी की कविताओं में छायावाद का रूप देखा गया, शुभारंभ हो गया था, बीज बोए जा चुके थे छायावाद के। ठीक है, समझ में आया? इस तरह से निश्चय ही आज की काव्य भाषा के निर्माण में उनकी आधारभूत भूमिका परिलक्षित होती है। प्राचीन के प्रति पूज्य भावना और नवीन के प्रति उत्साहपूर्ण भावना की विशेषता, कालानुसरण की अद्भुत क्षमता एवं उत्तरोत्तर बदलती भावनाओं और काव्य प्रणालियों को ग्रहण करके चलने की काव्य शक्ति भी यहाँ पर गुप्त जी की कविताओं में देखी जाती है। ठीक है, अब देखो, काव्य में परंपरा है, आधुनिकता का द्वंद्व तनाव और समन्वय का यथार्थ समायोजन जो मिला है ना, जैसे अब आप इतना समझ लो कि द्विवेदी युग में वर्णात्मक कविताओं का बोलबाला था, आदर्श, कोई इधर उधर नहीं भागेगा, बहुत अच्छे से चलेंगे। लेकिन मैथिलीशरण गुप्त जी ने छायावाद का बीज बो दिया और उसमें शामिल कर दिया, क्या क्या हो गया, उत्साहपूर्ण भाव की विशेषता आ गई, कालानुसरण की अद्भुत क्षमता आ गई, उत्तरोत्तर बदलती भावनाओं और काव्य प्रणालियों को ग्रहण कर चलने की शक्ति, काव्य में परंपरा, आधुनिकता का द्वंद्व, तनाव और समन्वय का यथार्थ समायोजन करने की अद्भुत क्षमता, गीति गमक ने उन्हें छायावादी कवियों की श्रेणी में लाकर खड़ा कर दिया। हम ये पूरी तरह से नहीं कह सकते कि वे द्विवेदी युग के थे या छायावादी, लेकिन हम इतना अवश्य कहेंगे जब कभी पूछा जाए कि प्रारंभिक छायावाद का प्रारंभिक काल या फिर कौन कवि हैं जो छायावाद के शुरुआत करने वाले माने जाते हैं, तो आप गुप्त जी का नाम दे सकते हैं। कविता के आसपास यह कविता मैथिलीशरण गुप्त जी की है। गुप्त जी को राष्ट्र कवि कहा गया है। इस संदर्भ में विशेष जानकारी प्राप्त कीजिए। क्या आपको पता है कि मैथिलीशरण गुप्त जी प्रथम राष्ट्र कवि कहे जाते हैं? ठीक है, देखिए, उन्हें साहित्य जगत में दद्दा नाम से भी संबोधित किया जाता है। याद रखिएगा कि ना केवल प्रथम राष्ट्र कवि के नाम से ही आपको जाना जाता है, बल्कि हिंदी साहित्य में दद्दा मतलब दादा जो रहता ना सीनियर सबके, सम्मानीय इस नाम से भी संबोधित किया जाता है। उनकी कृति भारत भारती जो 1912 में पब्लिश हुई थी, प्रकाशित हुई थी, भारत के स्वतंत्रता संग्राम के समय में काफी प्रभावशाली सिद्ध हुई। इसी कारण महात्मा गांधी ने उन्हें राष्ट्र कवि की पदवी दी थी। अब प्रश्न यह भी पूछा जा सकता है कि कवि मैथिली शरण गुप्त जी को राष्ट्र कवि की उपाधि किसने दी? तो अब आप याद रखिएगा, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी द्वारा मैथिली शरण गुप्त जी को राष्ट्र कवि की उपाधि प्रदान की गई। उनकी जयंती 3 अगस्त को हर वर्ष कवि दिवस के रूप में मनाई जाती है। अब उनका जन्म दिवस याद रखिएगा 3 अगस्त, 3 अगस्त को कवि दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। मैथिली शरण गुप्त का जन्मदिन 3 अगस्त को, 3 अगस्त को जैसे चाचा नेहरू का बाल दिवस के रूप में, 2 अक्टूबर गांधी जयंती, ठीक है। या हम और भी देखते हैं, जैसे अभी हमने <clears throat> कई लोग जो मतलब महान हस्तियां रही उनके जन्म दिवस को भी मनाया जाता है। तो यहाँ पर ये जो 3 अगस्त है, जहां जब मैथिली शरण गुप्त जी का जन्म हुआ तो उसको कवि दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। चलो अब हम चलते हैं आगे। गुप्त जी पर महात्मा गांधी का प्रभाव था, इस संदर्भ में अपने शिक्षक से जानकारी प्राप्त कीजिए। जी हाँ बिल्कुल। देखिए बेटा, अभी हमने क्या देखा कि गुप्त जी को राष्ट्रकवि की उपाधि किसने दी? राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी ने। तो बिल्कुल अवश्य ये हो सकता है और ऐसा हुआ है कि महात्मा गांधी जी जिस तरह की विचारधारा और व्यक्तित्व के पुरोधा थे या हस्ती थे, उसी तरह के गुण और स्वभाव मैथिली शरण जी में भी था। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने मैथिली शरण गुप्त के जन्मदिन पर आयोजित एक समारोह में कहा था। क्या कहा था? वे राष्ट्रकवि हैं, जैसे मैं राष्ट्र बनने से महात्मा बन गया हूं। मैं तो गुप्त जी को इसलिए बड़ा मानता हूं कि वे हम लोगों के कवि हैं और राष्ट्र भर की आवश्यकता को समझकर लिखने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ समझ में आई कि कवियों की कितनी महत्वपूर्ण भूमिका थी उस समय। कोई मोबाइल फोन नहीं हुआ करते थे, कोई टेलीविजन नहीं हुआ करती थी कि समाचारों का प्रसारण हो रहा है, हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं कि अरे क्या चल रहा है। कवियों की लेखनी ने ही कमाल कर दिया। समझ में आया? कलम का जादूगर। कुछ ऐसी रचनाएं की गई जिनमें जन जन को जागृति मिली, अर्थात स्वतंत्रता की चिंगारी के जो बीज बोए हैं ना, स्वतंत्रता के बीज, वो देश के कवियों द्वारा ही बोए गए हैं। ठीक है, इसलिए हम कह सकते हैं कि जिस तरह के विचार बापूजी के थे। अब है आधुनिक युग में राम कथा को लेकर काव्य रचना मैथिली शरण गुप्त ने की है। उनके किस काव्य में राम कथा का कौन सा पक्ष चित्रित किया गया है?
साकेत का कथानक राम कथा पर आधारित है। साकेत, जहां पर उन्होंने लक्ष्मण और उर्मिला की विरह वेदना को व्यक्त किया है। राम को वनवास देने का वचन माता कैकेयी ने राजा दशरथ से मांगा। उन्होंने ये नहीं कहा था कि मुझे लक्ष्मण को भी वनवास भेजना है, नहीं कहा था। क्योंकि राम लक्ष्मण लक्ष्मण राम जी को अपना प्रभु मानते थे, उनकी सेवा में प्रति मतलब पूरी तरह से समर्पित थे। जब राम को वनवास दिया गया तो लक्ष्मण भी तैयार हुए। माता सीता चूंकि उनकी अर्धांगिनी थी तो उन्होंने कहा कि मैं भी आप ही के साथ चलूंगी, भैया लक्ष्मण भी तैयार। अब जो उर्मिला थी, जो लक्ष्मण की पत्नी थी, उनको किस तरह से चौदह वर्ष तक विरह वेदना में जीना पड़ा, इसमें साकेत का जो कथानक है, साकेत उनकी रचना है, राम कथा पर आधारित है, लेकिन राम कथा का वर्णन करना कवि का उद्देश्य नहीं है। साकेत का मुख्य उद्देश्य राम कथा में उपेक्षित पात्रों को प्रकाश में लाना है। समझ में आया कि यहां कवि ने राम कथा का वर्णन नहीं किया है कि साकेत मतलब संपूर्ण रामचरितमानस की तरह नहीं है, कौन थे क्या था, नहीं। लेकिन हां, जो राम कथा में कुछ पात्र थे जो पूरी तरह से उपेक्षित थे, अनदेखे रह गए, जबकि उनकी भूमिका काफी स्ट्रांग थी, फिर भी उनको लोगों ने नहीं देखा। तो ऐसे पात्रों को सबके दृष्टि में या सबके समक्ष प्रस्तुत करना ही कवि की मुख्य उद्देश्य था। तो उन्होंने ऐसे पात्रों को यहां पर लेकर आए हैं साकेत में जो नाम भी पता नहीं होंगे, जैसे उर्मिला, उनको चौदह वर्ष का कैसे दुख झेलना पड़ा। तो इसी में है साकेत की कथा, रामायण की ही कथा है। ठीक है, भाषा की बात, गुप्त जी की कविता में तुकों का सफल विधान है। इस कविता में प्रयुक्त तुकों को छांट कर लिखिए। मैथिलीशरण गुप्त जी तुकांत कविता रचने के लिए जितने विख्यात हैं उतने ही आलोचना के पात्र भी हैं, किंतु यह भी सत्य है कि तुक के कारण ही कविता दीर्घजीवी होती है। कोई कविता तुक समझते हो, तुकबंदी, राइमिंग्स जिसको कहते हैं, जितने अच्छे से तुकबंदी होगी उतने अच्छे से वो सदियों तक चलती है। देखो यहां लिखा है दीर्घजीवी, दीर्घजीवी मतलब युगों युगों तक जीवित रहती है। किसके कारण? तुक के कारण, लय के कारण। जब कविता में तुकबंदी होती है, लय होती है ना, तब वो कविता सभी की जबान पर भी होती है और युग युग युगांतर तक चलती है। झनकार में निम्नलिखित तुकांत शब्द आए हैं, जैसे तार, झनकार, गुंजार, साकार, प्यार, तैयार, विस्तार, द्वार और बारंबार संसार। ठीक है, पूरी कविता में अनुप्रास अलंकार है क्योंकि वर्णों की आवृत्ति हुई है। अनुप्रास अलंकार क्या है? कविता से इसके उदाहरणों को चुनकर लिखिए। अनु बार बार प्रास रखना, अर्थात अनुप्रास अर्थात जहां अक्षरों में समानता हो। जिन काव्य पंक्तियों में अक्षरों में समानता हो, अक्षर या वर्ण की आवृत्ति हो, उनके स्वर मिले या ना मिले, वहां अनुप्रास अलंकार हो रहा होता ही है। यदि अक्षर बार बार आ रहे हैं, भले ही सुर मिले ना मिले, लेकिन अलंकार तो होगा अनुप्रास। इसके चार भेद हैं। छेक अनुप्रास, एक या एक से अधिक वर्षों का केवल दो बार, वर्णों का केवल दो बार प्रयोग। व्यक्त अनुप्रास, एक या अधिक वर्णों का दो से अधिक बार प्रयोग। श्रुति अनुप्रास, मुख से किसी एक ही उच्चारण स्थल से उच्चारित होने वाले वर्णों की आवृत्ति। और अंत्य अनुप्रास, चरण या पद के अंत में एक से स्वर व्यंजन के आगम से। प्रस्तुत झनकार कविता में निम्न पंक्तियों में अनुप्रास है। जैसे प्रस्तुत पंक्ति में स, श, र, क की आवृत्ति, द्वितीय पंक्ति में त की तीन बार आवृत्ति, तृतीय पंक्ति में क की एक आवृत्ति, चतुर्थ पंक्ति में उ, उ की आवृत्ति, पंचम पंक्ति में न, स की आवृत्ति, षष्ठम पंक्ति में स, रा की आवृत्ति, सप्तम पंक्ति में द, स, क, ल, म की आवृत्ति और अष्टम मतलब आठवीं पंक्ति में क, र, प, ह की आवृत्ति। और जब आपको पता ही है कि जब वर्णों की आवृत्ति अक्षरों की रिपीटेशन होता है वहां अनुप्रास अलंकार होता है। ठीक है, नवम पंक्ति में है रा और टा की आवृत्ति, मतलब हर एक पंक्ति में, हर पूरी कविता में अनुप्रास है। दशम त और ह की आवृत्ति, एकादश पंक्ति त ह की आवृत्ति, द्वादश पंक्ति त और र की आवृत्ति, त्रयोदश पंक्ति में त और न की आवृत्ति, चतुर्दश पंक्ति अ की आवृत्ति, पंचदश पंक्ति ल की आवृत्ति, षोडश पंक्ति त ल क र की आवृत्ति, सप्तदश पंक्ति ह ब र की आवृत्ति। अब अठारह उन्नीस, अष्टादश पंक्ति क र म की आवृत्ति, उन्नीस पंक्ति स म की आवृत्ति। हर एक पंक्ति में वर्ण की आवृत्ति हुई है। इसी आधार पर आप कह सकते हैं कि झनकार कविता मतलब संपूर्ण झनकार कविता में अनुप्रास अलंकार है। ठीक है, निम्नलिखित शब्दों का वाक्य प्रयोग द्वारा लिंग निर्णय करें। शरीर, शरीर क्या है? पुल्लिंग। राम का शरीर हिष्टपुष्ट है। शिरा स्त्रीलिंग, आपकी शिरा में झनकार है। झनकार स्त्रीलिंग, पायल की झनकार मनमोहक होती है। प्रकृति स्त्रीलिंग, आपकी नियति पर भरोसा नहीं किया जा सकता। नियति, आपका धन परोपकार्थ वर्षी तो है। गमक, ठीक है। तान, मुरली की तान, अंगुली, मेरी अंगुली कट गई। भाल, तुम्हारा भाल चमक रहा है। मस्तक, संसार, यह संसार सनातन है। निम्नलिखित शब्दों से विशेषण बनाए। शरीर, प्रकृति, संसार, नियति, काल। तो शरीर का क्या हो जाएगा बेटा? शारीरिक। प्रकृति का प्राकृतिक, संसार का सांसारिक, नियति का नैतिक, काल का कालिक। तो ये थे हमारे प्रश्नोत्तर। आशा करती हूँ बड़े ध्यान से आपने सुने हैं, समझे हैं, समझ में आए। यदि नहीं आए तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा बेटा, मैं आपको रिप्लाई अवश्य दूंगी। बने रहो हमारे साथ magnet brains Hindi medium पर। मिलते हैं अगले वीडियो में। स्वस्थ रहिए। Thank you so much.